कहते हैं भगवान हर जगा हमें और वे समय समय पर इस पृत्वी लोग में अपने दूर को भेशते रहते हैं इसी तरह का एक दूर भगवान का लेकिन उनकी कोई पहचान, कोई नाम, कोई माता पिता के बारे में किसी को कुछ नहीं मालू लोगों को वे एक आम इनसान ही लगा, लोगों को वे दूर विवार की तरह उन से पेश भी आते थे, लेकिन उनकी जो मिठास के बोल वे सत्तिक थे इसी बात को कुछ लोगों ने समझा, पर कुछ लोगों ने उनको नका रहा और उनको बहुत बराबुरा भी कहा समय बीता जब उनकी ये बाते लोगों को समझ में आई, तो उनको बहुत अपनी गल्तियों का एसास भी हुआ लेकिन उन्होंने कभी भी किसी को भेद भाव और नहीं किसी को उचानी चाद सिखाया ना देखा है अपने ही भजन में, सिमरन में, भगवान के बारे में, इस जीवनकाल के बारे में जो की बहुत छोटा सा है बताने की कोशिर करते रहे, जो अपने मन से किसी को समझ ले, देख ले, रख ले तो उसको इनसान में भी भगवान मिल जाता है तो ऐसे ही हमारे सिर्टी वाले साइं बाबा जी की गाता है, उनके जीवन शैली, जनम परिवार, उनकी जीवन शैली के सारे के बारे में, आज हम सब जानेंगे चलिए शुरू करते हैं साइं बाबा जी का जनम, 28 सतंबर 1835 को हुआ जिन्हें सिर्टी साइं बाबा भी कहा जाता है, एक भारतिय ग्रूप संत एफ फकीर के रूप में बहु मानने हैं उन्हें अन्यूयागी, उन्हें सर्वशक्ती मान, एफ स्वरवापी मानते हैं अब बात करते हैं उनकी जीवन परिचेक साइं बाबा जी का जनम कब और कहा हुआ था वह उनकी माता पिता कों थे वे बाते अग्यात हैं किसी दस्तावेश से इसका परिणाम का पता नहीं चला है स्वयम स्रिटी साइ बाबा जी ने इनके बारे में कुछ भी नहीं बताया हलाकि एक गाता के रूप में ये परचलित है कि एक बार स्रिटी साइ बाबा जी ने अपने एक अंतरगत भक्त महाल सा पती को जो की एक बाबा के साथ ही मस्जिद तथा चावडी के शायन करते थे उन्होंने बत्तलाया था कि मेरा जनम पांडवी जनी पात्री के एक ब्रामन परिवार में हुआ था मेरे माता पिता ने मुझे बाल वस्था में ही एक फकीर को सौप दिया था कहते हैं चर्चा चल रही थी तब भी पात्री से कुछ लोग वहां आए बाबा जी ने उनसे कुछ लोगों के संबंद से पूश्टाश भी की उनके जनम स्थान के बारे में तिथी के बारे में पूछन के अनियाईयों और विश्वाश शर्दा पर धारित है सिर्डी साई बाबा के अवतार माने जाने वाले शिरी सत्य साई बाबा ने अपने पूरव रूप का परिच्चे देते हुए सिर्डी साई बाबा के पार्थिक जीवन संबंदी घटनाओं पर परकाश डाला है जिसमें ग्याद होता है कि उनका जनम 28 सितंबर 1835 में तत्कालिन हैद्राबार राचेवे पाथरी नामक गाउ के एक ब्रामन परिवार में हुआ था चलिए माता-पिता जनम स्थान इनके बारे में भी जड़ाग देख लें जनम तिती वे स्थान की तरह साई के माता-पिता के बारे में भी प्रमानित रूप से कुछ भी ग्याद नहीं है शिरी सत्य साई बबा द्वारा दिये गए प्रयवप्त विर्वन के अनुरूप उनके माता पिता के नाम शिरी कंगा बावडिया वै उनकी माता का नाम देवगिरी अम्मा माना जाता है दोनों शिव पारवती के उपासक थे तथा शिव के अशिर्वा से ही उनकी संतान हुई थी कहा जाता है कि जब साई अपनी मा के घर में थे उसी समय उनके पिता के मन में ड्रमा की खोज में अरण व्यास की अभिलाशा तिर्व हो गई थी और अपना सब कुछ त्याक कर जंगल में निकल पड़े थे उनके साथ उनकी पत्नी भी थी मार्ग में ही उन्होंने बच्चे को जनम दिया था और पती के आदेश के अनुसार उसे व्रिश के नीचे छोड़ कर चली गई थी एक मुस्लिम जो फकीर था उदर से निकलते जा रहे थे जो कि संतान की आवाज सुनते ही उन्होंने उस बच्चे को अपना लिया और प्यार से बाबा का नाम रखकर उन्हें उनका पालन पोशन भी किया बच्पन चांद पाटिका का आश्रम बाबा जी का लालन पालन एक मुस्लमान फकीर के द्वारा हुआ था प्रन्तु बच्पन से ही उनका जुकाव भीभिन धर्मों की ओर था लेकिन किसी एक धर्म के प्रति उनकी एक शिक्ष्ट आस्था नहीं थी कभी वे मंदिरों के मंदिर में घुश जाते थे तो कभी मस्जिद में जाकर शिविलें के स्थापना करते थे इनसे ना तो गाउं के हिंदू परसंत थे और ना ही मुस्लमान हिरंतर शिकाइद आने के कारण उनको पालने वाले फकीर ने उन्हें घर से निकाल दिया साइक के जितने वरताब परताब हैं वैस सभी उनके किसी ना किसी चमतकार से जुड़े हैं ऐसे ही एक वरताब के अनुसार और अंगाबाद जिले के एक धूप गाउं के एक अंधाएगेस मुस्लिम सज्जन की खुई गोड़ी बाबा के एक कथा अनुसार मिल जाने से उन्हें ने प्रबावित होकर बाबा को आश्रे दिया और कुछ समय तक बाबा वहीं रहे सिर्डी में आगमन के बारे में जानते हैं चमतकारिक कथा के तोर पर ही कहा जाता है कि बाबा पहरी बाहर सुले वर्ष की उमर से सिर्डी में एक नीम के पीड़ के तले पाए गई थे उनके इस निवास के बारे में कुछ चमतकारिक कथाएं पर चलित हैं और कुछ समय बाद वह वहां से अद्रिश हो गए थे सिर्टी आने एव उसे निवास्थान बनाने के संधर्ब की कता है कि चांद पाटिल के आश्रे में कुछ समय तक रहने के बाद एक बार पाटिल के एक निकट संबन्दी की बराद सिर्टी गाउं गई जिसने साथ बाबा भी गई थे विवासंपन हो जाने के बाद बराद तो वापस लोट गई परन्तु बाबा को वह जगा काफी पसंद आई और वह वही एक जीर्ण शीर्ण मस्जिद में रहने लगे और जीवन परियत वही रहे चुर ये जानते हैं साई बाबा जी के नाम की प्राप्ती कैसे हुई कहा जाता है कि चांद पाटील के सिर्टी गाउं पहुंची तो खड़ूबा के मंदीर के सामने ही बैल गाडियों खोल दी गई थी और बराद के लोग उतरने लगे थे वहीं एक शरदालू व्यक्ति महासापती के तरुन फकीर के तिजैसवी व्यविच से अभी भूत होकर उन्हें साई कहे कर संभोदित किया धीरे धीरे सिर्डी में सभी लोग उन्हें साई या साई बाबा के नाव से ही पुकारने लगे और इस परकार वे साई से परसीद हो गए अब बात करते हैं धार्मिक मानता की साई बाबा का पारण पोशन मुसल्मान फकीर के दुवारा हुआ था और बार में भी वे प्रयाय मस्जित में ही रहे उन्हें लोग समान तै मुसलिम फकीर के रूप में ही जानते थे वे निरंतर अल्ला का समर्ण करते थे अल्ला मालिक कहां करते थे हलाकि उन्होंने सभी धर्मों को एकता का बल्दिया विभिन धर्मों को अपने आशने स्थान देते थे उनकी अन्याईगी हिंदू और मुस्लमान दोनों करते थे और हिंदू और मुस्लिम से अलग भी जाती के लोग उनको मानने लगे थे उन्होंने हिंदु धर्म गरंथों के अधियान को भी प्रिशेंद दिया था और उस समय भारत में कई परदेशों में हिंदु मुस्लिम द्रोश वेसाइब था प्रणतु उनका उदेश अपना ही एक अलग था उनके मन में जो भी था सुबह अपने मन से सच बोल देते थे और उनके मन में जो विचार्व थे वै ये थे राम और हरीम दोनों एक ही है और उनमें विटितर मातर भी भेद नहीं है फिर भी तुम उनके अन्याकी होकर क्यों परसर पर जगडते हो अग्यानी लोगों में एक एकता साथ कर दोनों जातियों को मिल जूल कर रहना चाहिए और वे भी समा आया जिसकी किसी ने कलपना भी नहीं की थी और उनका मानना था कि इस जीवन में जो आया है एक ना एक दिन हमें सब कुछ छोड़के जाना है लेकिन हम क्या करके जा रहे हैं तो हमें संतुष्टी मिलेगी तो इसी बात को समझा कर पर्मान को रखते हुए ज्योती ज्योत समा गए 15 अक्तूबर 1918 को हमें छोड़के चले गए लेकिन वो आज भी हमारे दिलों में बसे हुए है इनको कोई नहीं निकाल सकता जदि मेरा विचार आपको अच्छा लगे तो मुझे बताएं मेरा मानना ये है सेवा जीवित इनसान की है उनकी करनी चाहिए ताँ कि जब हमारे बीच ना रहे तो उनकी जीवन शैली की बात उनके विचार उनका ग्यान हमारे पास रहे वह वो कभी नहीं मरता हम याद करते हैं उनकी बरसी को हम याद करते हैं लिए कि हम उनके आंशन्स लिए हमें जो सिखा कर गए हैं वह हमारे पास सदा रहेगा और हम अपने बच्चों को शिक्षा आगे देते रहेंगे और ये ऐसे ही एक चलता रहेगा एक मातर एक उपाए है जिससे हम अपने माता-पिता दादा-दादी और हमारे पुरुव जने तो हम उनको सुमान दे सके किसी बात का पस्तावा नहीं रहेगा सेवा जीवित इनसान की है ठीक है नमस्कार जी दोस्ता